Liquidity ratio ગુજરાતીમાં तरलता अथवा प्रवाहितताના ગુણોત્તર, ये भी आपको ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आ चुका है, कुछ भी नया कॉन्सेप्ट इसमें नहीं है। लिक्विडिटी પ્રવાહિતતા, तरलता, ગુજરાતીમાં આ શબ્દોનો यूज થાય છે। ये क्या कहना चाहता है, सबसे पहले तो याद रखना कि लिक्विडिटी रेशियो जो है ना उसको कनेक्शन है करंट असेट करंट लायबिलिटीज के साथ, ठीक है। तो यहां पर देखिए कॉन्सेप्ट समझते हैं पहले तो। Liquidity refers to ability of the firm to meet its current liability. Long term की लायबिलिटी है वो पे करना है, वो एक अलग बात है, पर जो अपनी करंट लायबिलिटी होती है वो हम लोग पे करने के लिए कैपेबल है या नहीं, वो हमको हमारे लिक्विडिटी रेशियो से पता चलेगा। मतलब कोई ऐसा है कि फॉर एग्जांपल एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लेके बैठे हैं, अभी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए हमने बैंक में से लोन उठाया, डिबेंचर्स इश्यू किए, बट ये सारी लायबिलिटी ऐसी है जो कि लॉन्ग टर्म में पे करनी है। अभी शॉर्ट टर्म की लायबिलिटी क्या है कि सपोज ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में हम लोगों ने क्रेडिट पे मटेरियल खरीदा हुआ है, कंक्रीट है, सीमेंट्स है, बहुत सारी चीजें, हमने कॉन्ट्रैक्टर्स और एम्प्लॉइज को हायर किया हुआ है, इंजीनियर्स को हायर किया हुआ है क्योंकि वो ओवरब्रिज या रास्ता बनाए, हाईवे बनाए। अभी हमारी इनकम तो कुछ है ही नहीं, क्यों? क्योंकि अभी तो हम लोग ये हाईवे या ओवरब्रिज बना रहे, जब वो चालू हो जाएगा, उसके ऊपर टोल टैक्स कलेक्शन का काम शुरू होगा, तब इनकम शुरू होगी। तो अभी तक तो इनकम है नहीं, और अपने को एम्प्लॉय की लायबिलिटी मतलब एम्प्लॉय की जो सैलरी है वो पे करनी है। बैंक को हम ऐसा बोलेंगे कि हम आपको दस साल के बाद पैसा लौटाएंगे, डिबेंचर्स इशू किए तो डिबेंचर के पैसे पंद्रह साल के बाद लौटाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वो पंद्रह साल की टर्म है और हमें पता है कि पांच साल के अंदर, सात साल के अंदर अपना ब्रिज बन के रेडी हो जाएगा, अपना कलेक्शन शुरू हो जाएगा और फिर हम लोग दूसरे पांच सात सालों में कलेक्शन करके हम लोग पेमेंट कर पाएंगे। बट इंजीनियर्स, एम्प्लॉइज, वर्कर्स, उनको ऐसा बोलेंगे कि यार अभी तो अपना जो है वो ब्रिज बनेगा, फिर टोल टैक्स का कलेक्शन शुरू होगा, फिर हम आपको पांच साल के बाद सैलरी देंगे, तब आना। तो ऐसा तो चलेगा नहीं। अपने को हमारी जो करंट लायबिलिटीज है, जो शॉर्ट टर्म में पे करनी है, जिनके पास से गुड्स क्रेडिट पे खरीदे हुए वो, या जो हमारे एम्प्लॉइज है उनकी सैलरी, ये सब हमको टाइम टू टाइम पर पे करना है। तो लिक्विडिटी रेशियो ये यही चीज दिखाता है कि क्या हम लोग हमारी जो करंट लायबिलिटी है ना वो पे करने के लिए कैपेबल है क्या। लॉन्ग टर्म की बात अलग है, चलो लॉन्ग टर्म का तो फ्यूचर का देखा जाएगा, बट अभी की सिचुएशन क्या है, अभी जो शॉर्ट टर्म में पेमेंट करना है वो पेमेंट करने के लिए बिजनेस कैपेबल है या नहीं है। The liquidity ratio therefore are also called short term solvency ratio.
Liquidity ratios are also called short term solvency ratio. These ratios are used to assess short term financial position. अभी ये गोल घूम के बात एक ही है कि अपने को अपनी शॉर्ट टर्म की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, अच्छी है या बुरी है। अच्छी है मतलब हम हमारी करंट असेट में से करंट लायबिलिटी पे कर सके ऐसा है, या हमारी करंट लायबिलिटी बहुत ज्यादा है कि हम शॉर्ट टर्म में पेमेंट नहीं कर पाएंगे। तो इससे बिजनेस की शॉर्ट टर्म की सॉल्वेंसी पता चलती है। They indicate the firm's ability to meet its current obligation. अभी करंट ऑब्लिगेशन का मतलब करंट लायबिलिटी, गोल घूम के बाद क्या, करंट लायबिलिटी जो कि शॉर्ट टर्म में पे करनी होती है, वो पे करने के लिए बिजनेस फाइनेंशियली कैपेबल है या नहीं, वो हमको करंट रेशियो से पता चलेगा, लिक्विडिटी रेशियो से पता चलेगा। देखो शॉर्ट टर्म क्रेडिटर्स, ये सारी चीजें कॉमन ही है। इसके अंदर दो चीजें आती है, लिक्विडिटी रेशियो के अंदर दो चीजें कवर होगी, एक करंट रेशियो जो मैंने अभी नाम बोला वो, और दूसरा आएगा क्विक रेशियो, या क्विक रेशियो को एसिड टेस्ट रेशियो भी कहा जाता है, जो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। बट लिक्विडिटी रेशियो में दो टाइप के रेशियो की बात होगी, एक करंट रेशियो और दूसरा लिक्विड रेशियो। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आप पढ़ ही चुके हो। अभी इसकी फॉर्मूला, जो मेन फॉर्मूला है ना, वो क्या है और उसके अंदर फिर क्या चीजें कवर होती है, तो this is our main formula. Current ratio is equal to current assets upon current liability. This is our main formula. Current ratio is equal to current assets upon current liability. Simple. अभी अपने को ये पता होना चाहिए, डायरेक्टली इतना नहीं दे देंगे कि ये करंट असेट की अमाउंट या करंट लायबिलिटी की अमाउंट, आपको गोल गोल घूम के इंफॉर्मेशन देंगे। या तो अलग अलग असेट्स का नाम दिया होगा और हमें उसमें से कौन कौन सी करंट असेट है उसको आइडेंटिफाई करके उसकी अमाउंट का टोटल करना होगा। सिमिलरली अलग अलग लायबिलिटीज दी होगी और उसमें से करंट लायबिलिटी कौन कौन सी है वो हम डिसाइड करेंगे और उसका टोटल करेंगे, तब अपने को करंट लायबिलिटी मिलेगी। तो पहले करंट असेट और करंट लायबिलिटी में क्या क्या चीजें कवर होती है, तो देखो ये current asset includes cash and bank balance, stock, debtors, bills receivable, prepaid expenses, investment readily convertible into cash, यानी कि इसकी जगह पे आपको नाम ये देंगे मार्केटेबल सिक्योरिटीज, मतलब जल्दी से मार्केट में वो कैश में कन्वर्ट हो सकता है, तो उसको हम कहेंगे current asset. Most commonly cash balance, bank balance, debtors, bills receivable, stock, prepaid expenses या मार्केटेबल सिक्योरिटीज, ये सब करंट असेट है। इसमें से जितने भी नाम दिए होंगे वो सारे नाम की अमाउंट का हम टोटल करेंगे तो अपने को टोटल करंट असेट मिल जाएगी। सिमिलरली टोटल करंट लायबिलिटीज, तो करंट लायबिलिटी में इंक्लूड होंगे अपने क्रेडिटर्स, Creditors, bills payables, BOD यानी कि bank overdraft, outstanding expenses, provision for taxation and proposed dividend, ये भी करंट लायबिलिटी में आता है। SYBcom, fund flow statement, cash flow statement उसमें आ चुका है। फंड फ्लो स्टेटमेंट याद करो, कैश फ्लो स्टेटमेंट याद करो, उसमें ये चीजें कवर हो गई है कि ये provision for taxation, proposed dividend उसमें भी आया था, और company final account, company final account का फॉर्मेट याद करो तो proposed dividend and provision for taxation ये करंट लायबिलिटी में आता था। लॉन्ग टर्म प्रोविजन होंगे तो वो नॉन करंट में जाएंगे, बट प्रपोज्ड डिविडेंड है या प्रोविजन फॉर टैक्सेशन है वो अपनी करंट लायबिलिटी होती है। तो इसमें से जितनी भी अमाउंट दी होगी उसका टोटल ये हो जाएगा हमारी करंट लायबिलिटी, और उसका टोटल करेंगे फिर करंट असेट का total divided by current liability, तो जो आंसर मिलेगा वो हो जाएगा हमारा करंट रेशियो। और ये प्रपोर्शन में आएगा, मतलब जो भी आएगा, फॉर एग्जांपल 2.5 आया तो पीछे इज टू वन ऐसा लिखना होगा प्रपोर्शन में, ठीक है। अब यहां पर डायरेक्टली इस तरह से ना देके अलग तरह से भी दे सकते हैं, मतलब आपको टोटल असेट दे दी हो और नॉन करंट असेट दी हो तो भी हम करंट असेट ढूंढ सकते हैं, क्योंकि टोटल असेट क्या होती है, non current asset, non current asset का मतलब fix asset, non current asset plus current asset. तो आपको क्या करेंगे, नॉन करंट असेट दे दी, टोटल असेट दे दी, तो टोटल में से नॉन करंट को माइनस कर दो तो जो बाकी बची वो अपनी करंट असेट हो जाएगी। सिमिलरली लायबिलिटी के लिए भी ऐसा हो सकता है, टोटल लायबिलिटी दे दे, नॉन करंट लायबिलिटी दे दे, तो टोटल लायबिलिटी में से नॉन करंट लायबिलिटी को माइनस करो तो डिफरेंस हो जाएगा हमारा करंट लायबिलिटी का। इस तरह से भी दे सकते हैं, ठीक है। वर्किंग कैपिटल की भी फॉर्मूला याद होनी चाहिए। वर्किंग कैपिटल याद है किसी को, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आया था। वर्किंग कैपिटल की फॉर्मूला होती है, आप चाहो तो यहां पर लिख देना, current assets minus current liability. Working capital is equal to current assets minus current liability, उसको नेट वर्किंग कैपिटल हम लोग बोलेंगे। तो ऐसा भी कर दे कि आपको करंट असेट दे दी हो, वर्किंग कैपिटल दे दी हो, करंट लायबिलिटी ना दी हो, तो करंट असेट में से वर्किंग कैपिटल माइनस करो तो करंट लायबिलिटी मिल जाएगी। या करंट असेट ना दी हो तो यहां पर करंट लायबिलिटी दी होगी, तो इस तरह से भी मैथमेटिकल फॉर्मूला इधर उधर करके भी अपने को अमाउंट फाइंड आउट करने की हो सकती है। तो वर्किंग कैपिटल में करंट लायबिलिटी को ऐड करोगे तो करंट असेट्स मिल सकती है। तो ये फॉर्मूला मैथमेटिकल ट्रिक्स इस्तेमाल करने की आ सकती है। अभी यहां पर एक स्टैंडर्ड बेस दिया हुआ है कि यहां पर जो टू इज टू वन होता है ना, वो करंट रेशियो के लिए आइडियल होता है। Current ratio, ideal current ratio है टू इज टू वन। देखो within the range of two is to one ये सेफ माना जाता है।
अभी देखो टू इज टू वन मतलब दो current asset current liability, current asset ऊपर है, करंट लायबिलिटी नीचे है, पहला वाला करंट असेट दूसरा वाला करंट लायबिलिटी, मतलब करंट असेट अपनी दो है जिसमें से हम करंट लायबिलिटी एक रुपए की पे कर सकते हैं, तो ये अच्छी बात है। अगर करंट असेट कम है, करंट लायबिलिटी ज्यादा है, मतलब आंसर जो है वो ऐसा आ रहा है zero point fifty is to one, तो डेंजर सिचुएशन है। अपनी करंट असेट 0.50 ही है जिसके सामने करंट लायबिलिटी एक रुपए की है, तो वह हालत अच्छी नहीं है, ठीक है। तो करंट रेशियो स्टैंडर्ड कितना है, टू इज टू वन, दो रुपए की करंट असेट के सामने एक रुपए की करंट लायबिलिटी। जबकि जो दूसरा रेशियो है दैट इज क्विक रेशियो, या उसको फिर एसिड टेस्ट रेशियो भी कहा जाता है। देखो दूसरा नाम है उसका एसिड टेस्ट रेशियो, जिसको हम लिक्विड रेशियो के नाम से जानते थे। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आप इसको लिक्विड रेशियो से नाम जानते थे। Current ratio, liquid ratio, liquid ratio को ही हम लोग क्विक रेशियो या एसिड टेस्ट रेशियो कहेंगे, जो कि आइडियली होता है one is to one. One is to one मतलब अभी तुरंत का तुरंत बोलो कितने पे लायबिलिटी पे कर सकते हो। तो अगर आपकी करंट लायबिलिटी एक रुपए है ना, तो कम से कम ऐसी करंट एसेट एक रुपए की तो होनी ही चाहिए जो आप तुरंत दे सको। मतलब मेरे पास आई ले चल निकल, ये ले पैसे पकड़ दे रहे और चल निकल इधर से, मुंह पे मारता हूं तेरे, ऐसा मूवीज में देखे ना, ये ले तेरे पैसे तेरे मुंह पे मारता हूं और आइंदा अपनी शकल मत दिखाना। तो वो कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं जब अपने पास पैसे पड़े हो ना, तो यार हमारा प्लीज जवाब, तो अपने को मजबूरी में आना पड़ेगा। तो क्विक रेशियो या एसिड टेस्ट रेशियो या लिक्विड रेशियो मतलब आप करंट लायबिलिटी इमीडिएटली पे कितना कर सकते हो, that shows your quick ratio या एसिड टेस्ट रेशियो या liquid ratio, which is ideal one is to one. ये आइडियल है, एमसीक्यू के एंगल से याद रखना है। Current ratio two is to one, acid test ratio या quick ratio one is to one. Formula में एक ही माइनर चेंज है, current asset minus stock in trade, जिसको हम कहते हैं लिक्विड असेट। आप ट्वेल्थ में इसको लिक्विड असेट कहते थे, अपॉन करंट लायबिलिटी। मतलब जितनी भी करंट असेट हमने देखी ना वो सारी एज इट इज रहेगी, बस उसमें से स्टॉक को हटा दो, क्योंकि स्टॉक जब मार्केट में बिकेगा तब पैसे आएंगे, तुरंत के तुरंत। तो कहां से आएंगे? तुरंत पैसे नहीं मिल सकते। बाकी बिल्स रिसीवेबल के हम पैसे ले सकते हैं, डेटर्स के पास से पैसे ले सकते हैं, कैश बैंक तो पैसे भी पैसे है, पर गुड्स तो मार्केट में सेल होगा तभी जाके पैसे आएंगे। तो लिक्विड असेट में सारी की सारी करंट असेट आती है एक्सेप्ट स्टॉक। स्टॉक को छोड़ के बाकी की सारी करंट असेट वो हो गई हमारी लिक्विड असेट। तो liquid asset upon current liability. Clear सब लोगों को? फॉर्मूला तो सिंपल ही है, current ratio is equal to current asset upon current liability. Liquid ratio या क्विक रेशियो या acid test ratio is equal to liquid asset. Liquid asset का मतलब क्या? Current asset minus stock upon current liability. तो हमारा लिक्विड रेशियो का हो या क्विक रेशियो का हो या एसिड टेस्ट रेशियो का हो, वो हो गया। चलिए तो अभी हम लोग इसके एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं।
चलो सब लोग पैम्पलेट नोटबुक सब साथ में रखेंगे। देखो calculate current ratio and liquid ratio. देखो liquid ratio, sir liquid ratio तो सीखे ही नहीं, तो हम तो क्विक रेशियो सीखे थे, मैंने पहले ही बोला क्विक रेशियो का हो या लिक्विड रेशियो का हो या एसिड टेस्ट रेशियो का हो, सबका मतलब एक ही होता है। From the following information inventories, अब देखो यहाँ पे हमें क्या मेन चीजें इंडिकेट करनी है, कौन सी करंट असेट है, कौन सी करंट लायबिलिटी है। अगर नॉन करंट असेट या लायबिलिटी होती है, आपको दे सकते हैं कंफ्यूज करने के लिए, उसको कैंसिल, चौकड़ी चल तू निकल इधर, पहली फुर्सत में निकल। और अगर इन्वेंटरी है यानी कि स्टॉक हो, अभी स्टॉक सर हमने स्टॉक याद रखा था, इन्वेंटरी तो सोचा ही नहीं था, इन्वेंटरी पे ध्यान से टिक करने का, ये करंट असेट है पर ये लिक्विड असेट में नहीं आती है। इन्वेंटरी यानी कि स्टॉक, अगर अपने को लिक्विड रेशियो ढूंढना है तो उसमें से स्टॉक को अपने को इग्नोर करना पड़ेगा। तो करंट असेट लिखेंगे पर ऊपर एस्ट्रिक मार्क कर देते हैं ताकि याद रहे कि लिक्विड असेट के वक्त इसको ध्यान में नहीं लेना। इसके अलावा ट्रेड रिसीवेबल, ये भी अपनी करंट असेट है। Advance tax, advance tax liability, advance tax मतलब प्रीपेड, प्रीपेड, अरे यार क्या सीखा अभी, प्रीपेड एक्सपेंस, प्रीपेड एक्सपेंस क्या यहां पर आपको असेट में दिखा या लायबिलिटी में दिखा? Prepaid expense, advance tax, advance मतलब प्री, तो करंट असेट रहेगा। Cash and cash equivalent current asset, trade payable भी नहीं बोलो ना, current asset, current liability. Short term provision, short term मतलब शॉर्ट टर्म का हो गया, करंट ही हो गया, तो ये तो बहुत बढ़िया है, सिंपल है। अभी अपन क्या करेंगे, करंट असेट के लिए, करंट रेशियो के लिए, करंट रेशियो के लिए सारी की सारी करंट असेट का टोटल और करंट लायबिलिटी में सारी की सारी करंट लायबिलिटी का टोटल, लिक्विड असेट भी चाहिए अपने को, लिक्विड रेशियो ढूंढना है तो, तो उसमें इन्वेंटरी स्टॉक को छोड़ के बाकी की सारी करंट असेट का टोटल, ये आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अभी सर हम डायरेक्ट कैलकुलेटर पे कर दे तो एमसीक्यू में चलेगा, यहां पर नहीं चलेगा। तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, तीन वर्किंग नोट करते हैं, एक करंट असेट के लिए, एक करंट लायबिलिटी के लिए और तीसरा लिक्विड असेट के लिए, ठीक है। Working note 1, current asset is equal to inventory 50,000 plus trade receivable वो भी है 50,000, plus advance tax 4,000 plus cash and cash equivalent 30,000। तो 50 प्लस 50 1 लाख, 1,34,000 टोटल करंट असेट। अभी यहां पर वर्किंग नोट 2 में बाजू में ही लिक्विड असेट भी कर देना तो चलेगा। टोटल करंट असेट में से सिर्फ इन्वेंटरी को माइनस कर देना, या फिर इसको छोड़ के बाकी सारी अमाउंट का टोटल करने का, पर हम लोग शॉर्ट में चला देते हैं। Working note 2 liquid asset is equal to total asset current asset, मतलब total current asset minus inventory. Total current asset तो हमने यहां पर ढूंढ ली 1,34,000 माइनस इन्वेंटरी कितनी है 50,000। तो अभी देखो यहां पर तो इस एग्जांपल में आपको कोई फिक्स असेट यानी कि नॉन करंट असेट या नॉन करंट लायबिलिटी नहीं दी है, बट एग्जाम में देंगे जानबूझ के कंफ्यूज करने के लिए, ताकि कोई स्टूडेंट गलती से वो करंट लायबिलिटी के साथ साथ बैंक लोन दिया है ना वो भी लिख दे तो आंसर गलत हो जाएगा, तो ये ध्यान रखना है। और वर्किंग नोट 3 करंट लायबिलिटी दो ही है, दोनों का टोटल 1,04,000 हो जाएगा, पर फिर भी लिखेंगे। एक है TP trade payable 1 lakh and BOD 4,000। और अभी हम लोग हमारी मेन फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। दो चीजें ढूंढनी है, एक करंट रेशियो और दूसरा लिक्विड रेशियो। तो current ratio is equal to total current asset upon current liability. Total current asset कितनी है 1,34,000 अपॉन करंट लायबिलिटी 1,04,000। तो कैलकुलेटर पर 1,34,000 डिवाइडेड बाय 1,04,000, 1.29, 288 हो रहा है तो 1.29, 1.29 इज टू 1, पीछे 1 लगा देना है। तो देखो ये जो स्टैंडर्ड करंट रेशियो है ना उससे कम है, ये इतना अच्छा नहीं है, बुरा भी नहीं है, क्योंकि करंट लायबिलिटी एक रुपए के सामने करंट असेट अपने पास 1.29 है तो ठीक है चला लेंगे, बट आइडियल सिचुएशन क्या होती, टू इज टू वन होता तो ठीक है। उसी तरह से दूसरा लिक्विड रेशियो या एसिड टेस्ट रेशियो या तो क्विक रेशियो, सभी नाम लिख देता हूं मैं, मतलब तीनों का मीनिंग एक ही होगा। Liquid asset upon current liability, आप ऐसे भी लिख सकते हो और ऐसा भी लिख सकते हो, current asset minus inventory upon current liability, ठीक है, दोनों से सेम ही प्रोसेस होने वाला है। देखो लिक्विड असेट है अपनी 84,000, तो 84,000 yes divided by one lakh four thousand, 84,000 divided by one lakh four thousand, तो 0.81 इज टू वन पीछे लगाना पड़ेगा, तो 0.81 is to one, not good, ideal 1 है, वन इज टू वन होना चाहिए, ये 0.81 इज टू वन आ रहा है, मतलब अभी अगर किसी को मुंह पे पैसे मारने की जरूरत पड़ी तो अपने पास नहीं है, ठीक है, तो ये आइडियल सिचुएशन पे नहीं चल रही है कंपनी। ऐसी सारी चीजें आपको ऑब्जर्व करनी चाहिए। आप जब इन्वेस्टमेंट करते हो लॉन्ग टर्म के लिए एज एन इन्वेस्टर, तो ये आप देखोगे कि ये सारी सिचुएशन को समझो, क्योंकि अगर कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो ये कंपनी को करंट लायबिलिटी पे करने में इश्यू हो जाएगा। अब करंट लायबिलिटी पे करने में इश्यू होगा तो क्या होगा, करंट असेट तो सफिशिएंट है नहीं। देखो इसके इंप्लीकेशंस क्या होते हैं, करंट असेट अपने पास सफिशिएंट है नहीं, पर करंट लायबिलिटी पे करनी है, तो उसके लिए फिर क्या करना पड़ेगा, करंट असेट से पेमेंट नहीं कर पा रहे तो दो सिचुएशन होगी, या तो दूसरी लोन उठाओ या तो फिर अपनी फिक्स असेट को सेल करो। तो ये मतलब फॉर एग्जांपल ऐसा है कि मैंने बीएमडब्ल्यू खरीदी, 60 लाख रुपीस की गाड़ी लेके घूम रहा हूं, अभी उसको मैंने सर्विस में भेजा तो सर्विस का 30,000 का बिल आया, नहीं वो तो नहीं है मेरे पास, वो पैसे नहीं है, तो ठीक है बीएमडब्ल्यू बेच दो, बीएमडब्ल्यू बेच के मेरे 30,000 लो, तो अभी फिक्स असेट बेचनी पड़ेगी। तो अगर मुझे इमीडिएटली फिक्स असेट बेचनी पड़ेगी तो क्या मुझे प्रॉपर प्राइस मिलेगी? नहीं, कंपनी प्रॉब्लम में फंस सकती है। तो इसीलिए हमेशा मतलब हम लोग महंगी महंगी चीजें खरीदते हैं ना, तो ये चीज ध्यान रखने की उससे अपनी करंट सिचुएशन पे तो। चलो अभी ये फर्स्ट एग्जाम्पल के बाद हम लोग सेकंड एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। इसमें भी इसी तरह से है इंफॉर्मेशन। देखो थोड़ा सा अलग क्या दिया है, मैंने आपको एक एक्स्ट्रा फॉर्मूला जो लिखवाई ना उसका रोल यहां पर प्ले हो रहा है। करंट रेशियो दे दिया है थ्री टू वन, करंट रेशियो है यहां पर थ्री इज टू वन। और क्या दिया है, working capital 15 lakh, working capital 15 lakh दे दी है। वर्किंग कैपिटल की फॉर्मूला क्या थी, current asset minus current liabilities, मैंने आपको लिखवाई एक्स्ट्रा फॉर्मूला। और यहां पर ये वर्किंग कैपिटल दे दी है, कैलकुलेट करंट असेट, मैंने आपको बोला था किस तरह से ट्विस्टिंग करके करंट असेट या करंट लायबिलिटी ढूंढने की आ सकती है। तो यहां पर देखो करंट रेशियो ये क्या है, थ्री इज टू वन, समझो करंट रेशियो है थ्री इज टू वन, इसका मतलब क्या हुआ, मींस करंट असेट 3 है, ध्यान से समझो करंट असेट 3 है तो करंट लायबिलिटी क्या होगी, 1। समझ में आ रहा है, थ्री इज टू वन का मतलब क्या, 3 रुपए करंट असेट के सामने 1 रुपए की करंट लायबिलिटी है। अब करंट असेट और करंट लायबिलिटी को कंपेयर करके हम वर्किंग कैपिटल ढूंढ सकते हैं। वर्किंग कैपिटल की फॉर्मूला मैंने आपको लिखवाई, क्या है देखो, working capital is equal to, working capital is equal to current asset minus current liability. तो अब अहिन ये जो हमने कंसीडर किया उसको ध्यान में ले तो 3 रुपए करंट असेट माइनस 1 रुपए की करंट लायबिलिटी, तो वर्किंग कैपिटल कितनी हो गई, 2 रुपए। तो अब हम लोग यहां पर कंपैरिजन कर सकते हैं, आराम से कंपैरिजन कर सकते हैं कि अगर 2 रुपए की व-, अपने को चाहिए क्या, ढूंढना क्या है, करंट असेट। अभी यहां पर देखो 2 रुपए, ये चीज को कंसीडर करो, 2 रुपए की वर्किंग कैपिटल हमारी आई, तो करंट असेट कितनी है इसमें, 3 रुपए, ये रहा ना 3 रुपए। तो यहां पर हम लोग स्टेप रखेंगे, वर्किंग कैपिटल 2 रुपए की है तो करंट असेट है 3 रुपए की। एग्जाम्पल में वर्किंग कैपिटल दी हुई है 15 लाख रुपीस, तो अगर वर्किंग कैपिटल 15 लाख रुपीस है तो करंट असेट कितनी, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, 15 lakh into 3 divided by 2, 15 three जा 45 डिवाइडेड बाय 2, 22 लाख 50,000। ये क्या हो गया अपनी current asset, and this is our answer. अगर करंट लायबिलिटी पूछी होती तो current asset minus current liability करते तो अपने को वर्किंग कैपिटल मिल जाती 2 रुपए। करंट असेट है 3, करंट लायबिलिटी है 1, तो हम स्टेप रखते वर्किंग कैपिटल 2 रुपए है तो करंट लायबिलिटी 1 रुपए की है, तो वर्किंग कैपिटल 15 लाख रुपए है तो करंट लायबिलिटी कितनी, तो अपने को इस तरह से एग्जांपल का आंसर मिल सकता था। क्लियर? सिंपल सा है, खत्म करो इसे, सिंपल सा वर्किंग है, समझ कर इसको नोटबुक में नोट डाउन कर लो।
चलो अगर यहां तक की चीजें लिख दी है तो उसके बाद नेक्स्ट वाला एग्जांपल ये डिस्कस कर लेते हैं। ये भी फॉर्मूला ऊपर से डायरेक्टली नहीं है, गोल घुमा के अपने को क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखो, P limited has a current liability of rupees thirty thousand, current ratio three is to one, मतलब ये थ्री जो है वो अपनी करंट असेट है, ये अपनी करंट लायबिलिटी है। क्विक रेशियो है, क्विक रेशियो कहो या लिक्विड रेशियो कहो या एसिड टेस्ट रेशियो कहो, ये है अपनी लिक्विड असेट और ये है अपनी करंट लायबिलिटी। ठीक है, अब एग्जाम्पल में अपने को करंट लायबिलिटी दे दी है, तो अभी जो एग्जाम्पल था उसके अंदर क्या हुआ था, वर्किंग कैपिटल दे दी थी और हमने फाइंड आउट किया था उसके ऊपर से करंट असेट। अब यहां पर तो करंट लायबिलिटी दे ही दी है, रेशियो भी है थ्री इज टू वन, मतलब तीन रुपए करंट असेट, एक रुपए की करंट लायबिलिटी। अब यहां पर तो करंट लायबिलिटी डायरेक्टली दे दी है, तो एक यहां पर हम स्टेप रखेंगे। क्या स्टेप रखेंगे, बहुत सिंपल है। करंट लायबिलिटी थ्री टू वन है, ठीक है, करंट असेट, तो करंट लायबिलिटी अगर एक है तो करंट असेट कितनी है, तीन, थ्री टू वन है ना ratio, ratio is three to one, तो तीन रुपए ये करंट असेट हो गई। यहां पर करंट लायबिलिटी कितनी दी हुई है, तो करंट असेट कितनी होती, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं, thirty thousand into three is equal to ninety thousand. अगर करंट असेट पूछा होता तो अपने को यहां पर करंट असेट नहीं पूछा है, अपने को क्या पूछा है, स्टॉक इन ट्रेड पूछा है। स्टॉक इन ट्रेड यानी कि इन्वेंटरी, इन्वेंटरी की अमाउंट कैसे मिलती है सर, इन्वेंटरी तो खुद एक अमाउंट है, वो कैसे मिलेगी, तो यहां पर आपको याद करना पड़ेगा, एक अपने को क्विक रेशियो दिया है और दूसरा अपने को करंट रेशियो दिया है। अब करंट रेशियो के अंदर करंट असेट्स आती है और लिक्विड रेशियो में जो असेट्स आती है लिक्विड असेट्स, उसमें स्टॉक को छोड़ के बाकी की सारी करंट असेट होती है। तो हम करंट रेशियो की फॉर्मूला में जो करंट असेट आती है उसमें से लिक्विड रेशियो में जो करंट असेट्स आती है उसको माइनस करेंगे तो जो डिफरेंस मिलेगा वो अपने को स्टॉक इन ट्रेड का मिल जाएगा। तो यहां पर देखो, यहां पर अभी हम फिर से यही चीज करेंगे। क्विक रेशियो कितना है, हालांकि ये एक वर्किंग हुआ, अभी दूसरा quick ratio, step two, quick ratio दिया हुआ है वन इज टू वन, मतलब इसमें वन रुपीज क्या है, लिक्विड असेट है, और उसके सामने करंट लायबिलिटी क्या है, वन रुपीज। एग्जाम्पल में करंट लायबिलिटी तो दे दी है, तो यहां पर हम स्टेप रखेंगे कि अगर करंट लायबिलिटी एक है तो लिक्विड असेट एक रुपए। ये एक ध्यान रखना, ये वाला है, ये पहले वाला नहीं, पहले वाले तो लिक्विड असेट्स है। तो एग्जाम्पल में अगर करंट लायबिलिटी तीस हजार है तो लिक्विड असेट कितनी होगी, cross multiplication thirty thousand into one divided by thirty, sorry divided by one, थर्टी थाउजेंड। ये अपने को क्या मिला? लिक्विड असेट्स। अभी करंट असेट्स मिल गई, लिक्विड असेट्स मिल गई, तो करंट असेट में से लिक्विड असेट माइनस कर दो, तो जो डिफरेंस मिला वो हमारा स्टॉक इन ट्रेड, स्टॉक या इन्वेंटरी, जो भी वर्ड यूज होता है वो। तो यहां पर एक फाइनल लिख देंगे, स्टॉक इन ट्रेड और इन्वेंटरी, स्टॉक इन ट्रेड और inventory is equal to current assets minus liquid asset. Current asset हमने वर्किंग नोट में ढूंढ ली पहले वाले में 90,000, लिक्विड असेट कितनी आई, तो स्टॉक इन ट्रेड क्या होगा? This is our final answer. Clear? समझ के करना है, नोटबुक में लिखो इसे। चलो मैंने फॉन्ट थोड़े छोटे किए, बट आपको एक ही स्क्रीन पे ये सारी चीजें देखने को मिल जाएगी। इस तरह से आप लिखो, नोट डाउन करो, समझकर ऑनलाइन वाले भी और ऑफलाइन वाले भी सभी स्टूडेंट्स लिख दो। चलो यहां तक हो गया हो तो अभी next example, balance sheet of Kabil limited, मारी बात चाले છે, indicates that its current ratio is 2.5 is to 1. हो તો એવું ના જોશો two is to five is to one ક્યાંથી આવી ગયો? 2.5 છે, ધ્યાનથી જોજો, 2.5 is to 1 and working capital 30 lakh. Find out the amount of current assets. Current assets આપણે આગળ પણ એક્ઝામ્પલ કર્યો છે. Assume 2.5 current asset, 1 rupees current liability, working capital આપી છે, तो वर्किंग कैपिटल की फॉर्मूला क्या है? Working capital is equal to current asset minus current liability. अब ये रेशियो को ही अगर हम फॉलो करते हैं तो इसी को हम फॉलो करके ये वर्किंग कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान से समझो, working capital is equal to current asset कितनी है 2.5 माइनस करंट लायबिलिटी कितनी होगी, तो वर्किंग कैपिटल की अमाउंट 1.5, और यहां पर हमारे पास वर्किंग कैपिटल की अमाउंट है ही कैलकुलेशन के लिए, और ढूंढना है करंट असेट, तो हम स्टेप रखेंगे कि अगर 1.5 वर्किंग कैपिटल है तो करंट असेट अपनी कितनी हो रही है 2.5, ये करंट लायबिलिटी 1 है, करंट असेट 2.5 है, तो स्टेप वर्किंग कैपिटल अगर 1.5 रुपीज है तो करंट असेट है हमारी 2.5। एग्जाम्पल में वर्किंग कैपिटल कितनी दी हुई है, 30 लाख रुपीस, तो करंट असेट कितनी, cross multiplication 30 lakh into 2.5 divided by 1.5, calculator पे ही करना है, देख लो 30 lakh into 2.5 divided by 1.5, 50 lakh rupees. तो ये हमारा आंसर हो गया। अगर करंट लायबिलिटी पूछी होती तो उसके अकॉर्डिंगली हमारा कैलकुलेशन चेंज होता। यहाँ पर अपने को करंट असेट पूछी है तो ये 50 लाख रुपीस आंसर आ गया। क्लियर, सिंपल है। चलो लिख दो नोटबुक में। एमसीक्यू के लिए भी ये सारे बहुत काम के हैं, है शॉर्ट सब में, बट एमसीक्यू में पूछने के बहुत ज्यादा चांसेस है। समझकर वीडियो को पॉज करके नोट डाउन करना लाइव वाले पर, अच्छे से नोटबुक में लिखना है, ठीक है। सिर्फ देखते हो लिखते नहीं हो, प्रैक्टिस नहीं करते हो तो कंफ्यूजन होगा। सिर्फ लिखना भी नहीं है, समझ के लिखना है। कैलकुलेशन कैसे हो रहा है, कौन सी सिचुएशन में हम लोग क्या चीजें सोच रहे हैं, कौन से स्टेप्स अप्लाई कर रही है, काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर एक एग्जाम्पल में ये ट्विस्ट हो सकता है। तो यहाँ पर आपका थिंकिंग कितना डेवलप हो रहा है उसी के ऊपर आपके ये क्वेश्चन के आंसर्स आपको मिलेंगे। चलो अभी यहाँ तक हो गया हो तो आखिरी चीज सिंपल कंपैरिजन वाले क्वेश्चन है जो कि हमें पता ही है। पहले तो मेन आइडियल क्या है ये याद रखने का, करंट रेशियो आइडियल कितना है, टू इज टू वन, और लिक्विड रेशियो या क्विक टेस्ट रेशियो या acid test ratio one is to one या आइडियल है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखो करंट रेशियो one point eight, one point eighty is to one, जबकि एसिड टेस्ट रेशियो one point seventy is to one है। पूछा क्या है देखो, following trends ratio have been extracted from the audited record, जो ऑडिट किए हुए उसके रिकॉर्ड में से ये सारी चीजें एक्सट्रैक्ट की है। एक्सट्रैक्ट की है मतलब ढूंढ के निकाली है। जैसे केजीएफ में वो रॉकी भाई गोल्ड ढूंढ के निकालते थे, एक्सट्रैक्ट करते थे गोल्ड को, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इनकी इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। At a large sized industry, interpret the trend of these interrelated ratios for judging short term liquid and liquidity and solvency of company. तो हम यहाँ पर देखेंगे कि इंप्रूव हो रहा है या डाउन जा रहा है, ट्रेंड दिया हुआ है। देखो पहले one point eighty is to one था, ध्यान से देखो, फिर नेक्स्ट ईयर में one point ninety is to one हुआ। ये पहला जो होता है वो करंट असेट होता है, current liability. Ideal current ratio two is to one का होना चाहिए, current asset two, current liability one. तो देखो वन पॉइंट नाइनटी, वन पॉइंट एटी का वन पॉइंट नाइनटी हुआ, फिर टू हंड्रेड एंड टेन मतलब टू टेन, 220, 290 is to 1, मतलब धीरे धीरे कंपनी का करंट रेशियो क्या हो रहा है, इंप्रूव हो रहा है, अच्छा हो रहा है। ट्रेंड क्या दिखा रहा है, that company's current ratio is continuously increasing, which shows that company is capable to pay its current liabilities. आराम से वो अपनी करंट लायबिलिटी पे कर सकती है बिना किसी टेंशन के। ये ट्रेंड पर से दिख रहा है। अगर डिक्रीज होता होता तो हम बोलते हैं कि भाई कंपनी की करंट रेशियो खराब है, मतलब डाउन जा रही है, जो कि इंडिकेट करता है कि कंपनी अपनी करंट लायबिलिटी पे करने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम फेस करेगी। एसिड टेस्ट रेशियो, वो देखो वो क्या हो रहा है। एसिड टेस्ट रेशियो क्या है, मैंने कहा था वो पैसे मुंह पे मारूंगा, चल पैसे ले और पहली फुर्सत में निकल इधर से। तो पैसे है अपने पास, देखो पहले 1.70 is to 1 था पैसा, पहले अमीर था, 1 is to 1 ideal situation, liquid ratio acid test ratio 1 is to 1 ideal. फिर थोड़ा पैसों की तंगी हो गई, थोड़ा डाउन आया, फिर भी ठीक था। फिर जो बेसिक लेवल है उससे नीचे चला गया, पर एक बार नीचे जाते हैं हमारी एजुकेशन की जैसा है, हमारे स्टडी के जैसा है, आगे और 0.70 is to 1, 0.60 is to 1, मतलब एसिड टेस्ट रेशियो कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, डाउन जा रहा है, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि कंपनी इमीडिएटली अपनी करंट लायबिलिटी को पे करने के लिए कैपेबल नहीं है। ठीक है, तो यहां पर ये मेथड के साथ, ये एग्जांपल के साथ हमारे इस मेथड के सारे एग्जांपल्स कंप्लीट हो रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर हम लोग हमारे इस सेशन को भी कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वाले सेशन में आखिर के जो दो मेथड्स है उसके फॉर्मूलाज और उसके एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करेंगे। कोई कंफ्यूजन है किसी को भी? नहीं सर, हम लोग रेडी ही बैठे हैं। ठीक है, तो जा सकते हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद।